दोस्तों क्या हाल चाल है, मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा फीचर लाया हूँ सैमसंग डिवाइस का, जो कि आप इंस्टॉल कर सकते हैं किसी भी सैमसंग डिवाइस में, और ये फीचर किसी और एंड्रॉयड डिवाइस में भी वर्क करेगा, कोई भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं। लेकिन ये ट्रिक ओनली मैं भी सैमसंग के लिए लाया हूँ। तो अगर आपका सैमसंग का डिवाइस है तब भी ये ट्रिक वर्क करेगी, या फिर कोई और डिवाइस है तब भी ये ट्रिक वर्क करेगी। तो क्या करना है क्या नहीं, पूरा डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप अपना नोटिफिकेशन पैनल नीचे डाउन करते हैं तो आपको इस तरह नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है, लेकिन आप इसे मॉडिफाई कर सकते हैं मैक स्टाइल में। तो वो कैसे, मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो करना कैसे मैं देखिए, फिर आप इसे इस्तेमाल करना, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। डाउनलोड करने से पहले आप इसे देख लीजिए कि इसको आपने एक्टिवेट कैसे करना है। तो फर्स्ट टाइम जब इसे ओपन करेंगे आप तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपने कंट्रोल सेंटर लेआउट को यहाँ पे ऑन करना है, फिर इंस्टॉल ऐप्स पे जाना है, ठीक है। फिर आपने मैक कंट्रोल को यहाँ पे इनेबल कर देना है, मैक कंट्रोल यहाँ पे आपने अलाउ कर देना है। फिर बैक आना है, ठीक है, फिर बैक आ जाना है। फिर आपने कंट्रोल सेंटर परमिशन यहाँ पे अलाउ करनी है, ठीक है। फिर उसका मैक कंट्रोल को यहाँ पे आपने फिर से अलाउ कर देना है। फिर इनेबल नोटिफिकेशन, ठीक है, मैक कंट्रोल यहाँ पे अलाउ। बैक आते हैं, फिर नेक्स्ट करते हैं क्लिक। तो नेक्स्ट करने के बाद ये लोडिंग करेगा। लोडिंग करने के बाद आपका काम यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, आप बैक आ सकते हैं। उसके बाद आप नोटिफिकेशन पैनल नीचे करेंगे तो आपको बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको स्लाइड करने पे ये इतना कुछ देखने को यहाँ पे देखने को मिलता है, स्क्रीन का स्क्रीनशॉट, कैमरा, स्क्रीन, मतलब कि यूट्यूब, व्हाट्सएप, आपको यहाँ पे सब कुछ शॉर्टकट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जो भी एप्लीकेशन आपको इंपॉर्टेंट है, alarm, battery saver, data saver, camera, all over यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, जैसे स्लाइड करते हैं, ठीक है। ब्राइटनेस का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, साउंड का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल रहा है, बैटरी परसेंट कितनी है वो भी बता रहा है, ब्लूटूथ, वाईफाई, सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। बहुत ही कमाल का है, आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, डाउनलोड कीजिए और मौज लीजिए। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।